Hello students, welcome to our channel ASP classes again. हमने स्टार्ट कर रखा था क्लास इलेवेंथ का chapter गति के नियम। उस chapter को आगे कंटिन्यू करते हैं। पिछली क्लास में हमने उस हमने आवेग के बारे में पढ़ा था, तो आज हम पढ़ेंगे संवेग संरक्षण का नियम। तो उससे पहले एक बार संवेग को क्या कर लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं। संवेग के बारे में हमने पढ़ा भी है पहले कि संवेग क्या होता है, द्रव्यमान गुणा वेग को क्या कहते हैं, संवेग कहते हैं। देखो अगर मैं इसको एग्जाम्पल से समझाऊँ आपको, एक हम क्या करते हैं, इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं। तो देखो अगर हम क्या करें, इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल लें। देखो इधर कि ये कोई सड़क है, ठीक है, यहाँ यहाँ हम खड़े हैं, ठीक है, यहाँ कोई बच्चा अपनी साइकिल लेके जा रहा है। भाई ये साइकिल अच्छी नहीं बने है तो आप लोग देख लेना, साइकिल ऐसी सी होती है, हाँ ठीक है। तो मान लो यहाँ कोई बच्चा अपनी क्या साइकिल लेके जा रहा है, तो अगर साइकिल किससे टकरा जाए, इसकी जो स्पीड है वो है दस किलोमीटर पर घंटा। इसका जो साइकिल का वेट है वो कितना होता होगा, पाँच सात किलो, दस किलो, ठीक है। तो साइकिल अगर किसी से टकरा जाए तो हमें क्या लगेगी, थोड़ी सी जरा सी चोट लगेगी, ठीक है, हल्का फुल्का, कोई दिक्कत नहीं है। अगर हम इसका दूसरा एग्जाम्पल लें कि यहाँ हम खड़े हैं, ठीक है, और यहाँ कोई गाड़ी आई है इस बार, अब ये गाड़ी मुझे बनानी नहीं आती है, समझ लेना भाई गाड़ी है। अब गाड़ी से अगर हम टकरा जाए तो गाड़ी का वेट क्या है, ज़्यादा है, लेकिन इसकी जो स्पीड है वो कितनी है, दस किलोमीटर पर घंटा ही है। स्पीड तो सेम है, वेग है वो क्या है, वेग यहाँ कितना था, दस किलोमीटर पर घंटा, यहाँ कितना है, दस किलोमीटर पर घंटा, लेकिन यहाँ क्या थी, साइकिल थी जो किससे टकराई, हमसे टकराई, ठीक है, कोई इंसान है यहाँ पे, यहाँ क्या है, गाड़ी है, गाड़ी से भी अगर कोई टकराए तो क्या होगी, बहुत ज़्यादा चोट लगेगी। क्यों, क्योंकि इसका द्रव्यमान भी क्या है, बहुत ज़्यादा है, तो चोट भी क्या लगेगी, बहुत ज़्यादा लगेगी। एक एग्जाम्पल और लेते हैं, देखो कि अगर हम यहाँ खड़े हैं और अब यहाँ कोई बड़ा ट्रक आ रहा है, क्या आ रहा है, कोई बड़ा ट्रक आ रहा है ऐसा, ठीक है। अब इसका जो वेट है वो गाड़ी से भी क्या है, ज़्यादा है, लेकिन इसकी जो स्पीड है वो कितनी है, दस किलोमीटर पर घंटा। तो देखो यहाँ मतलब क्या निकलता है इसका कि इनका जो द्रव्यमान है वो द्रव्यमान क्या है, साइकिल का द्रव्यमान कम है, गाड़ी का द्रव्यमान उससे ज़्यादा है, और ये जो बस या ठेला है इसका भी क्या है, ट्रैक्टर, इसका भी वेग क्या है, जो द्रव्यमान है वो किससे ज़्यादा है, गाड़ी से ज़्यादा है। तो अगर द्रव्यमान ज़्यादा है तो चोट भी क्या होगी, ज़्यादा लगेगी। इस कंडीशन में तो आप समझ ही सकते हैं क्या होगा, ठीक है। तो अगर क्या है, द्रव्यमान ज़्यादा है तो चोट भी क्या लगेगी, ज़्यादा लगेगी, नुकसान क्या होगा, ज़्यादा होगा, नुकसान इसमें क्या होगा, ज़्यादा होगा। एक दूसरा एग्जाम्पल इसका लेते हैं कि मानो ये पेन है, ये पेन अगर मैं फेंक के मारूं तो चोट लगेगी क्या, हल्की फुल्की लगेगी, लेकिन वहीं से अगर इसमें कितना वेट होगा, एक बंदूक के गोले के समान, वहीं अगर एक बंदूक की गोली को चलाया जाए तो उसमें क्या कंडीशन होगी, द्रव्यमान तो उसका भी कम ही है, द्रव्यमान इसका भी कम ही है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, अगर गोली, बंदूक की गोली चलेगी तो खत्म, सीन ही खत्म। तो द्रव्यमान का क्या वो, वो ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि उसमें क्या है, वेग ज़्यादा है, द्रव्यमान तो बराबर है लेकिन क्या है, वेग ज़्यादा है, नुकसान क्या हो रहा है, वेग ज़्यादा होने से भी क्या हो रहा है, नुकसान हो रहा है। तो इससे मतलब क्या निकलता है, देखो अगर द्रव्यमान ज़्यादा है तब भी नुकसान होना है और वेग ज़्यादा है तब भी नुकसान होना है। तो अगर हम हमारी भाषा में समझें तो जो नुकसान है अगर हम किसको समझे, हमारी भाषा को हमारी भाषा में समझे, तो जो नुकसान है वो क्या है, समानुपाती है किसके, द्रव्यमान के भी और वेग के भी। द्रव्यमान और वेग बढ़ेंगे तो नुकसान भी क्या होगा, ज़्यादा होगा, नुकसान भी बढ़ेगा। ठीक है, अब देखो अगर हम पीछे वाले में देखें तो हमने द्रव्यमान, इसी को क्या कहते हैं, ये जो हमने पीछे जो नुकसान देखा है ना हमारा, ठीक है, यही क्या होता है, इसी को बोलते हैं संवेग। ये क्या होता है, संवेग। इसी को क्या समझ सकते हैं अपन, संवेग मान सकते हैं, क्योंकि जो संवेग है वो समानुपाती होता है किसके, द्रव्यमान गुणा वेग के। अब देखो, वह राशि जो किसी वस्तु के वेग व द्रव्यमान पर, वेग व द्रव्यमान पर क्या करती है, निर्भर होती है, किसी वस्तु के वेग व द्रव्यमान पर निर्भर करती है, अर्थात किसी गतिशील वस्तु के द्रव्यमान और उसके वेग के गुणनफल के को क्या कहते हैं, संवेग कहते हैं। इसे किससे प्रदर्शित करते हैं, P से प्रदर्शित करते हैं। माना किसी वस्तु, गतिशील वस्तु का जो द्रव्यमान है वो कितना है, m है, और उसका वेग है वो v है। तो संवेग की परिभाषा क्या होगी, संवेग इज इक्वल टू द्रव्यमान गुणा वेग। तो किससे लिखते हैं संवेग को, P से, द्रव्यमान को m से और v को वेग से, वेग को v से। तो फॉर्मूला क्या निकल जाएगा, P is equal to m गुणा v। इजी सा क्या है, ठीक है। देखो संवेग राशि कौन सी है, कौन सी राशि है, सदिश राशि। सदिश राशि कैसी हुई, क्योंकि इसमें दिशा और परिमाण दोनों है, तो संवेग है वो कौन सी राशि हो गई, सदिश राशि हो गई। इसकी दिशा वही होती है जो वेग की दिशा होती है। अब जो वेग की दिशा है वही डिसाइड करेगी कि संवेग की दिशा कौन सी है। तो अगर हमें वेग की दिशा दे रखी है तो हमें पता होना चाहिए कि जो वेग की दिशा है वही किसकी दिशा होगी, संवेग की दिशा होगी। आगे देखो, अगर इसको सदिश रूप में लिख सक, लिखना हो तो क्या लिखेंगे, P सदिश, जो द्रव्यमान है, द्रव्यमान सदिश राशि होती है, अदिश राशि होती है, अदिश राशि होती है, और वेग ये भी क्या होती है, सदिश राशि होती है। तो आगे देखो, अगर इसका हम क्या निकाले, मात्रक निकाले, तो द्रव्यमान का मात्रक क्या होता है, किलोग्राम, और वेग का मात्रक क्या होता है, किलोग्राम मीटर पर सेकंड। तो ये इसका क्या हो जाएगा, मात्रक हो जाएगा। दूसरा मात्रक इसका क्या होता है, इसे न्यूटन सेकंड भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, न्यूटन सेकंड भी कह सकते हैं। अब देखो, अगर हम इसमें क्या पढ़े, अगर हम इसमें पढ़े संवेग संरक्षण का नियम, क्या पढ़ रहे हैं, देखो हम इसमें पढ़ेंगे संवेग संरक्षण का नियम पढ़ेंगे। तो हमने जो दो एग्जाम्पल देखे थे छोटे छोटे, उसी से हम क्या निकालेंगे, संवेग संरक्षण का नियम निकालेंगे, जो क्या है बहुत ही आसान है। तो देखो हेडिंग लगाते हैं, हेडिंग क्या है हमारी, संवेग संरक्षण का नियम, ये पढ़ना है हमें, ठीक है। तो देखो संवेग संरक्षण का नियम में क्या होता है, जिसमें संवेग क्या रहे, संरक्षित रहे, संवेग क्या रहे, संरक्षित रहे। संरक्षित, संरक्षित रहने का मतलब क्या होता है कि अगर कोई दो वस्तुएं टकरा रही है तो टकराने से पहले और टकराने के बाद उनका जो संवेग है वो क्या रहना चाहिए, संरक्षित रहना चाहिए। तो इसके बारे में हम छोटा सा क्या लेते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं। देखो हमने क्या लिए, दो बॉल लिए, एक बॉल तो ये ले ली, दूसरी बॉल ये ले ली, ठीक है, थोड़ा सा एक बार क्या करते हैं, इसको साइड में बना देते हैं, तीन डायग्राम बनेंगे इसलिए। तो देखो हमने क्या किया, एक बॉल तो ये लिए और दूसरी बॉल ये लिए, कितनी बॉल ले ली, दो बॉल ले ली हमने। तो देखो अगर हमने दो बॉल लिए तो अब दोनों बॉलों का क्या होगा, कुछ द्रव्यमान होगा। तो हमने ये बॉल लिए एम, इसका द्रव्यमान कितना है, एम ए द्रव्यमान है, ये ए बॉल है और ये कौन सी है, बी बॉल है, तो इसका जो द्रव्यमान है वो कितना हो गया, एम बी। अब इनका द्रव्यमान है तो इनका क्या होगा, कुछ ना कुछ वेग भी होगा। तो देखो अगर हम इसका वेग ले तो प्रारंभिक वेग को किससे लिखते हैं, यू से लिखते हैं। तो हमने इसका प्रारंभिक वेग ले लिया यू ए और इसका प्रारंभिक वेग ले लिया यू बी. क्या किया हमने, दो बॉल लिए ए और बी, दोनों के द्रव्यमान लिख लिए, दोनों का प्रारंभिक वेग लिख लिया, लिख लिया। अब देखो अगर हम इन दोनों को क्या करें, इन दोनों की टक्कर करवाएं, क्या करवाएं, इन दोनों की टक्कर करवाएं, क्योंकि इनका वेग है तो वेग होगा तो मतलब चलेंगी तो क्या करेंगी। एक चीज हमने यहाँ और मानी है कि जो यू ए है, यू ए का जो वेग है वो ज्यादा है किससे, यू बी से। अगर यू ए का वेग क्या है, ज्यादा है किससे, यू बी से, तो यू ए अगर ज्यादा वेग से चलेगी तो बी वाले को क्या करेगी, टक्कर मारेगी, मारेगी ना। तो देखो अगर हम दूसरी कंडीशन ले तो दूसरी कंडीशन में ये क्या करेगी, एक दूसरे के, एक दूसरे से टकराएगी, टकराएगी। तो देखो टकराने के बाद इनका क्या होगा, टकराने के बाद इनका जो द्रव्यमान है वो द्रव्यमान तो क्या होगा, वही है एम ए और एम बी। द्रव्यमान बदलता है क्या, द्रव्यमान नहीं बदलता। तो टकराने ये क्या हो गया, जब ये दोनों क्या रही, चल रही थी, गतिशील अवस्था में थी दोनों, वेग क्या बताया कि जो ए वस्तु बॉल है इसका क्या है, वेग ज्यादा है किससे, यू बी से, जो दूसरी बॉल है उससे क्या है, वेग ज्यादा है। तो देखो यहाँ आकर क्या करेगी, दोनों टकराएंगे। तो हमने कंडीशन में होता क्या है, देखो इसमें हम तीन चार कंडीशन अप्लाई कर सकते हैं। पहला क्या होता है कि अगर हम किसी दो बॉल अगर हम ऐसे लुढ़काएं साथ में तो क्या होता है, पहली बॉल उसे टकराती है, या तो दोनों क्या होती है साथ साथ चल लेती है, या एक रुक जाती है दूसरी चलती है, ऐसा होता है ना, या फिर क्या होती है दोनों साथ साथ चलती है। तो ऐसी कंडीशन हो सकती है। इस कंडीशन में हमने ये माना है कि ये दोनों क्या करेगी, टकराएंगे और टकराने के बाद में अलग अलग हो जाएगी। तो देखो इस कंडीशन में हमने क्या माना, इस कंडीशन में हमने माना है कि ये बॉल और ये बॉल आपस में क्या हो गई, टकराने के बाद अलग अलग हो गई। तो द्रव्यमान तो वही है, द्रव्यमान कितना है, एम ए और एम बी। पहले का द्रव्यमान एम ए और बाद का द्रव्यमान कितना है, एम बी। लेकिन इनका वेग है, जो टकराने के बाद वेग है वो क्या हो गया, बदल गया। अब वेग तो कुछ ना कुछ चेंज हो गई ना, या तो स्पीड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, या टकराने के बाद ज़्यादा हो जाएगी। तो देखो ये क्या हो गया, वी ए इसका वेग, या यहाँ क्या हो गया, वी बी हो गया, ये क्या हो गया, वेग हो गया इनका। अब देखो टकराने के बाद इनकी दिशा भी क्या होगी, विपरीत होगी, आगे पीछे हो सकती है ना। तो देखो जो द्रव्यमान था वो क्या लिख लिया हमारा, एम ए एम बी लिख लिया। अब हमने देखो ये किससे हो रहा है, न्यूटन की गति के तृतीय नियम से, न्यूटन की गति के तृतीय नियम से। न्यूटन की गति का तृतीय नियम क्या है? क्रिया प्रतिक्रिया नियम, कि अगर हम एक बॉल से अगर हम उस पर धक्का लगाएँगे तो उस पर भी क्या होगी, कोई प्रतिक्रिया होगी। तो ये किस पे कार्य करता है? न्यूटन की गति के तृतीय नियम पर। अब देखो ये क्या था, टक्कर से पहले, टक्कर के समय और टक्कर के बाद बॉल, ठीक है। अब देखो न्यूटन का द्वितीय नियम पढ़ा है हम सबने। न्यूटन का द्वितीय नियम क्या होता है? न्यूटन के द्वितीय नियम से, न्यूटन के द्वितीय नियम से, न्यूटन का द्वितीय नियम क्या कहता है भाई? वेग में परिवर्तन की दर। तो हमने क्या निकाला था यहाँ, जो वेग में परिवर्तन होता है हमारा, वेग में परिवर्तन। अब वेग में परिवर्तन बताओ, वेग में परिवर्तन की दर क्या लिख रहे हैं हम यहाँ? संवेग लिख रहे हैं। तो संवेग का फॉर्मूला क्या होता है? एम गुणा वी, और वी क्या होता है? वेग में परिवर्तन। तो देखो पहले कितना था यू ए यू बी, अंतिम वेग कितना आया वी ए वी बी। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? V A minus U A upon T. समय क्या है? बराबर है। आगे देखो अब यहाँ माइनस लगाया, माइनस क्यों लगाया? अभी बताया कि ये जो काम कर रहा है किस पे कर रहा है? न्यूटन के तृतीय नियम पर, जिनमें दिशा क्या होती है? विपरीत होती है। परिमाण समान होता है लेकिन दिशा क्या होती है? विपरीत होती है। तो इसके लिए किसका निशान लगा दिया? माइनस का। तो यहाँ अगर हम लिखेंगे तो क्या आएगा? एम बी और अपॉन टी, ये आ गया। अब देखो टी से टी कैंसिल आउट, टी से टी क्या हो गए? कट गए। तो देखो अगर हम नेक्स्ट स्लाइड ले इसमें तो क्या लिखा था हमने? M A V A minus U A is equal to, is equal to है भाई ये, ठीक है, is equal to M B V B minus U B. इनको क्या कर लो, अंदर गुणा कर लो। तो देखो M A V A minus M A U A is equal to M B V B minus M B और यू बी. वी बी को एक तरफ कर ले और यू यू को एक तरफ कर ले, तो देखो एम ए वी ए उधर से आगे क्या हो जाएँगे, ये वो माइनस का निशान था ना, तो ये माइनस अंदर जाके क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे निशान। तो देखो इधर आके क्या हो गया, plus M B V B, और उधर क्या हो गया, M A U A plus M B U B. अब देखो इस पूरे इक्वेशन में क्या निकाला हमने कि परिवर्तन टकराने से पहले और टकराने के बाद, टकराने से पहले और टकराने के बाद संवेग क्या रहता है, संरक्षित रहता है। वो किससे निकलता है, इस रिजल्ट से पता लगता है। इस रिजल्ट से ये क्या है, संवेग संरक्षण का नियम है भाई। इस नियम से पता लगता है जो हमने प्रूफ किया है अभी कि टकराने से पहले और टकराने के बाद जो संवेग है वो क्या रहता है, संरक्षित रहता है। पीछे देखो फिर से हम देखते हैं कि इसको हमने कैसे निकाला है। हमने क्या लिया, पहले दो बॉल लिए टक्कर से पहले, कितनी बॉल ली, दो बॉलें ली, दोनों को क्या किया, प्रारंभिक वेग दिया और दोनों को क्या दिया, द्रव्यमान दिया। द्रव्यमान क्या माना हमने इसका, एम ए और एम बी। वेग क्या माना हमने इसका, प्रारंभिक वेग यू ए और यू बी, क्या मान लिया इसका, प्रारंभिक वेग मान लिया। अब हम क्या करेंगे, हमने एक चीज इसमें और मानी कि जो यू जो एम ए है, जो पहली बॉल है उसका द्रव्यमान, उसका वेग है वो ज्यादा है किससे, दूसरे बॉल से। तो वेग ज्यादा है तभी तो क्या होगी, एक आगे जाएगी एक पीछे जाएगी और क्या होगी, टकराएँगी। तो टकराने के बाद जब दोनों क्या होती है आपस में टकराती हैं, टकराने के बाद इनकी जो दिशा है वो क्या हो जाती है, विपरीत हो जाती है, क्योंकि एक दूसरे पर क्या करती है, क्रिया प्रतिक्रिया। न्यूटन का तृतीय नियम क्या करता है, यहाँ कार्य करता है। यहाँ क्या होता है देखो कि जो ये बॉल क्या कौन सी है, ए, ये बॉल कौन सी है, बी। तो देखो F A B, F A B का मतलब क्या है कि बॉल ए द्वारा बी पर क्या लगाया गया है, बल लगाया गया है। इसी तरह अगर हम इस बॉल के लिए लिखें तो हम क्या लिखेंगे, F B A, F ball B द्वारा भी बॉल ए पर क्या लगाया गया है, कुछ बल लगाया गया है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, अगर हम इसको मैं नीचे साइड में लिखूं तो क्या लिखेंगे, F A B is equal to minus F B A. अब माइनस किस लिए आया ये आपको बता चुके हैं, माइनस यहाँ इसलिए आया क्योंकि इनकी जो दिशा है वो क्या है, अलग है। इनका परिमाण सेम है लेकिन इनकी जो दिशा है वो क्या है, विपरीत है, इसलिए यहाँ क्या है, माइनस का निशान आया है। तो न्यूटन की गति के तृतीय द्वितीय नियम से अगर हम देखें तो वो क्या था, m is equal to गति में वेग में परिवर्तन की दर। तो क्या निकाला, V A minus U, V A minus U A. तो वी ए अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग, अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग, और दोनों ब्रैकेट का जो समय था वो समय क्या था, हमने समान माना है। तो देखो समय क्या माना है, समान माना है। तो अगर हम इनको क्या करें, ब्रैकेट को खोल के लिखें तो आगे जो हमारी इक्वेशन आएगी वो कुछ इस टाइप से आएगी। और ये क्या होता है, हमारा संवेग संरक्षण का नियम होता है। इसके इस chapter के बारे में नेक्स्ट क्लास जो आएगी वो कल आएगी, ठीक है। अगर आपको कुछ भी पूछना हो, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं। ग्रुप में ऐड होने के लिए आप कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं, आपको नंबर सेंड कर दिए जाएंगे। Thank you.